स्टूडेंट्स, बोर्ड ने जो आपका Model Paper जारी किया है 2023 के लिए, काफ़ी समय बाद में जारी किया है, लगभग चार साल हो गए बोर्ड ने अभी तक आप लोगों के लिए जो है Model Paper जारी नहीं किया था, लेकिन अभी इस साल के लिए आपके लिए Model Paper बोर्ड ने जारी कर दिए हैं। इसमें भूगोल का आपका Model Paper है। इससे पहले मैंने आपका Hindi, English और अन्य सब्जेक्ट जिसमें आपका राजनीति विज्ञान है वो सारे सॉल्व करवाए हैं। और आप लोगों का कमेंट का इंतजार रहता है, अगर आप कमेंट करते हैं तो बाकी के Solutions भी आपको मिल जाएंगे। और इन सभी प्रश्न पत्रों का पैटर्न क्या रहेगा ये भी मैंने समझाया हुआ है। तो इसमें समय वेस्ट ना करते हुए हम सीधे सीधे क्वेश्चंस के आंसर को देखते हैं। और जब भी आप किसी प्रश्न के आंसर चाहते हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कमेंट और दूसरी चीज़ है शेयर। मैक्सिमम शेयर करेंगे ऑटोमेटिकली कमेंट आ जाएंगे, जिससे हम आपके Solutions को उपलब्ध करा पाएंगे। और याद रखिएगा, जैसे जैसे आपके एग्जाम टाइम पास आते जाएंगे उस समय आपके कमेंट जो है कोई औचित्य नहीं रखेंगे, क्योंकि उस समय हमारे को समय नहीं रहेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आप जब भी कमेंट करें तो अपने समय अनुसार कर दें, जब भी आपको लगता है कि इस वीडियो का नेक्स्ट Solution चाहिए। यहाँ पे पहला प्रश्न जो पूछा गया है, निम्नलिखित प्रश्न, प्रश्नों में से कौन सा प्रतिकर्ष कारक नहीं है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पे प्रश्नों में लिखा है, यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिकर्ष कारक नहीं है, ये क्वेश्चन होना चाहिए था, तो इसको भूल जाओ आप। निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिकर्ष कारक नहीं है। देखो, प्रतिकर्ष कारक वो सारे कारक होते हैं जो आपको एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए मजबूर कर देते हैं। सबसे पहली चीज तो आप थोड़े से एक्शन में आ जाइए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और उसके बाद में प्रिडिक्शन करना सीख जाइए कि आपको जब वीडियो दिखाया जाता है तो उसमें क्या आंसर सही होगा या क्या गलत होगा, उसमें से आपको सही या गलत का चुनाव करना आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके नंबर नहीं कटेंगे। जब एग्जाम में जाओगे तो इन सभी के नंबर कटेंगे। अगर आप गलत लिखते हो तो गलत नंबर मिलेगा, यानी कि जीरो मिलेगा। अगर आप सही लिखते हो तो पूरे नंबर मिल जाते हैं। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखिए, आप प्रिडिक्शन करना सीख लीजिए आराम से, ताकि आपको थोड़ा सा जो है एग्जाम में सहूलियत मिल सके, साथ ही साथ आप जो है स्कोर को बेहतरीन भी कर सकें। तो यहाँ पे आपका प्रतिकर्ष कारक नहीं, देखो प्रतिकर्ष कारक जो है दल, जल भराव हो जाएगा, यानी कि सब जगह केवल बाढ़ की व्यवस्था हो जाएगी, जहाँ पे सब जगह पानी भर जाएगा, तो ये प्रतिकर्ष कारक में आता है। बेरोजगारी हो जाएगी, जब खाने पीने का सामान ही आपके पास नहीं रहेगा, तो ये भी प्रतिकर्ष कारक में आएगा, जिसमें आपको वहाँ पे जगह को छोड़ करके जाना पड़ेगा। चिकित्सा और शैक्षणिक सुविधाएं इस मामले में पीछे रह जाती हैं। महामारी अगर फैल जाएगी तो भी आप वहाँ से जाने के लिए मजबूर हो जाएंगे, यानी कि वो भी प्रतिकर्ष कारक कहलाएगा। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि प्रतिकार, प्रतिकर्ष कारक कौन सा नहीं है। तो देखो, चिकित्सा के लिए अगर आपको कोई बीमारी है तो उसके लिए आप पूरा अपना घर बार छोड़ करके नहीं जाओगे। क्या करोगे आप, जा करके जहाँ पे चिकित्सा कराना है वहाँ करा लोगे, जिस भी समय या जिस भी देश में या जिस भी शहर में जाना है चिकित्सा के लिए, तो वहाँ जाके आप चिकित्सा करा के आ जाओगे। शैक्षणिक सुविधाएं की बात करें तो शैक्षणिक सुविधाएं पूरे परिवार तो ग्रहण नहीं करता। सपोज करिए कि आपके घर में ही कोई बच्चा पढ़ने वाला है और वो अच्छी या ऊंची शिक्षा ग्रहण करना चाहता है तो केवल वही जाएगा। ऐसा तो नहीं है कि उसकी पढ़ाई के लिए पूरा घर बार आप छोड़ करके और दूसरे सिटी में शिफ्ट हो जाओगे, ऐसा भी पॉसिबल नहीं होता है। तो हम कह सकते हैं प्रतिकर्ष कारक वो नहीं है जो एक इंसान, एक इंसान को मजबूर कर दे कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर वो प्रवास करे, यानी कि प्रतिकर्ष कारक नहीं का ऑप्शन पूछा गया है। तो यहाँ पे सीधा सीधा ऑप्शन हो जाता है हमारा शैक्षणिक सुविधाएँ और चिकित्सा जो है प्रतिकर्ष कारक नहीं है। तो ये ऑप्शन आपका सही होता है। निम्न में से कौन सा एक प्रकार का उद्योग अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है? तो देखो, निम्न में से कौन सा प्रकार का उद्योग जो है वो अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करता है? प्रिडिक्शन करना सीखिए,
किसी ने तो पछाण ले।
खुद अंदाजा लगाइए, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आधारभूत उद्योग, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया किस देश में रेल मार्गों के जाल का सघनतम घनत्व पाया जाता है? डेंसिटी की बात पूछी गई है कि डेंसिटी मतलब सबसे ज्यादा जाल जो है रेल मार्गों का किस देश में है। यहाँ पे देश के नाम दिए गए हैं और इस देश का नाम जो होगा आपने प्रिडिक्ट किया होगा और आप सही हैं या गलत है आपको पता हो जाना चाहिए कि संयुक्त राज्य अमेरिका इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद में सन्नगर का उदाहरण बताना है। सन्नगर वो नगर होते हैं जहां पर छोटे-छोटे नगरों को मिलाकर एक बड़ा नगर विकसित किया जाता है। सन्नगर का अगर हम डेफिनेशन देना चाहें तो सन्नगर उन नगरों को कहा जाता है जो छोटे-छोटे नगरों को मिला करके एक विशाल नगर का निर्माण किया जाता है, तो सन्नगर उसको कहते हैं। तो अगर हम छोटे-छोटे कस्बों को मिला करके कोई एक बड़ा कस्बा बनाते हैं या बड़ा जिला या फिर बड़ा स्टेट बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, तो उसी को सन्नगर कहा जाता है। जैसे शिकागो जो है छोटे-छोटे कस्बों को, शहरों को मिलाकर के शिकागो नामक शहर बना, इस तरह से टोक्यो बना, ग्रेटर लंदन बना। तो यहाँ पे यानी कि सभी के सभी जो है सन्नगर के उदाहरण है, तो यहाँ पे ये सभी सही ऑप्शन है। यदि प्रवास एक राज्य से दूसरे राज्य में हो तो उसे क्या कहते हैं? तो देखिए, प्रवास जब एक राज्य से दूसरे राज्य में होता है तो उसको हम कहते हैं अंतर्राज्यीय प्रवास। क्या कहते हैं? अंतर्राज्यीय प्रवास, यानी कि ग ऑप्शन आपका करेक्ट होता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया जल किस प्रकार का संसाधन है? तो देखिए, जल जो है पृथ्वी पर आप जानते हैं सभी जगह पाया जाता है। लगभग 75% जो है जल हमारी पृथ्वी पर उपलब्ध है, बाकी 25% जो है हमारे पास भूमि उपलब्ध है, जिसमें भूमि में भी पहाड़, पठार, जंगल सभी को शामिल किया गया है। यानी कि प्योर 75% जो है हमारे पास केवल जल ही जल है, जिसमें आपके अटलांटिक अलग ही जगह है जहाँ पे केवल बर्फ की मात्रा है। बाकी अपने इंडिया में भी देख सकते हैं, श्रीनगर है, आपका उत्तराखंड है, ये सभी चीज जगह का है आपके बर्फ मग्न है, यहाँ पे बर्फ बहुत ज़्यादा पाई जाती है। तो हम कह सकते हैं कि जल जो है एक तरह से चक्रीय संसाधन है, क्योंकि वर्षा के रूप में हमें प्राप्त होता है और वापस से बादल बन के फिर से वर्षा के रूप में प्राप्त होता है, फिर से बादल बनता है, फिर से नदियों में जाता है, फिर वर्षा के रूप में प्राप्त होता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं घ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, चक्रीय संसाधन। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, दो देशों के मध्य का व्यापार। जब हम दो देशों के मध्य व्यापार करते हैं तो हम उसको बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, क्योंकि हमारा देश चेंज हो जाता है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है, अंतर्देशीय व्यापार जो है देश के अंदर किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार देश के बाहर किया जाता है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक का उत्तरदायी है। तो प्रतिकर्ष या अपकर्ष कारक दोनों ही आपके प्रवास के लिए उत्तरदायी होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सिंपली हम कह सकते हैं कि ये प्रवास यानी हमारे आने जाने के लिए कहीं पर हमारे को सुविधा नहीं मिल रही तो हम प्रतिकर्ष कारक होगा या अपकर्ष कारक होगा, दोनों की वजह से हम जो है प्रवास के लिए मजबूर हो जाते हैं, तो प्रवास के लिए उत्तरदायी होता है।
नेक्स्ट जो प्रश्न है, मानव भूगोल मानव भूतल की उपज है, यह किस किसका कथन है? तो मानव भूतल की उपज है, ये कथन जो है ये दिया था सैंपल ने। अगर आपको याद होगा या फिर आपने पढ़ा होगा तो आपका नाम क्या लिखोगे? सैंपल। और सैंपल कौन थे, कौन थी? तो सैंपल जो थी वो थी आपकी शिष्या। और किसकी शिष्या थी ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि ये किसकी शिष्या थी, ठीक है। तो ये आपका आंसर में हम लिख सकते हैं चर्चिल सैंपल। तो इस आंसर को नोट कर लीजिए और मैं यहाँ पे आपको आंसर बता देता हूँ, तुम्हारी एलन चर्चिल सैंपल। और आपको ये पता होना चाहिए कि ये किसकी शिष्या होनी चाहिए या हैं, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कभी कई बार पूछा जाता है कि फलाने की शिष्या कौन थी, एमसीक्यू भी बनता है और वन वर्ड भी बनता है, ध्यान रखना इस बात को। इसके बाद में कार्यशील जनसंख्या से क्या अभिप्राय होता है? तो कार्यशील जनसंख्या उस जनसंख्या को कहते हैं जो पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु में काम करने के लिए लायक होती है, यानी कि हम कह सकते हैं पंद्रह से उनसठ वर्ष की आयु वर्ग की जनसंख्या को कार्यशील जनसंख्या के रूप में जाना जाता है। ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया ट्रक कृषि क्या है? ट्रक कृषि जो है केवल आपको एक प्रकार की विशिष्ट कृषि होती है जिसमें अधिक मुद्रा में मुद्रा मिलने वाली फसलों को उगाया जाता है, जिसमें सब्जी होती है, आपके फल होते हैं, पुष्प होते हैं और ये सारे के सारे उगाए जाते हैं। और इनकी मांग जो है नगरीय क्षेत्रों में अधिक होती है, यानी कि आसपास के क्षेत्रों में अधिक होती है। और ये कृषि भी नगरीय क्षेत्रों के आसपास में की जाती है जहाँ पे खेतों का आकार छोटा होता है और नगरीय केंद्रों से जुड़े होते हैं, यानी कि रात भर में हम जो भी चीज़ें उगा रहे हैं उसको काट करके हम ट्रक में लोड करते हैं, सुबह तक वो मंडी में पहुंच जाती है। तो इस तरह की कृषि को हम ट्रक कृषि कहते हैं। नेक्स्ट जो है ओपेक क्या है और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो ओपेक जो है ऐसे सदस्यों का, ऐसे ऐसे देशों का सदस्य है, हम कह सकते हैं ओपेक पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है। इसका मुख्य जो है मुख्यालय हम बोल सकते हैं वियना ऑस्ट्रिया में है, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा ओपेक का। और ये पेट्रोलियम पदार्थों का जो है निर्यातक देशों का संगठन कहलाता है। और नेक्स्ट जो पार्ट है इसमें पूछा गया तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोजन की स्थापना हुई, यानी कि आपका ओएनजीसी की स्थापना जो चौदह अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। तो इसको बोलते हैं हम तेल एवं प्राकृतिक गैस आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो चौदह अगस्त उन्नीस सौ छप्पन में हुई थी। तो ये इसका आंसर हुआ। इसके बाद में भारत के दो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों के नाम लिखने हैं आपको। तो इसके अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, बहुत सारे हवाई अड्डे हैं, आप जानते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस हैं, राजीव गांधी हैं और इंदिरा गांधी है, छत्रपति शिवाजी, और सारे के सारे आपको ये पता होना चाहिए कि कौन से स्टेट में कौन सा ये अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा शामिल किया गया है। तो इन सभी को प्रिडिक्ट करिए और आंसर अपना कमेंट कर दीजिए। और नेक्स्ट पार्ट के लिए यहाँ पर जो दो अंक के प्रश्न हैं इनके लिए जल्द से जल्द कमेंट करें, समय रहते ही कमेंट करते हैं, बाद में जब ज़्यादा समय आपका निकल जाएगा तो उस समय आपके सोल्यूशन नहीं मिल पाएंगे। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ बेहतरीन सीखा होगा।